प्रेमित्रों नमस्कार, सत्यविचन कारीक्रम के आज के अध्यन में मैं आप सब का हर्दिक स्वागत करता हूं जैसा कि मैं समय समय पर कहते आया हूं कि पुवित्र शास्त का कोई भी भाग परमेश्वर की प्रेणा के बिना नहीं लिखा गया है बाइबल परमेश्वर का वच्छन है और उसके हर एक अंश उसकी ही प्रेणा से है इसमें समयलित इतिहासिक विवरण परमेशवर की प्रेढ़ना से ही है हो सकता है हम कभी-कभी कुछ बातों को पढ़ना उचित ना समझते हो लेकिन हमारे लिए हर हिस्से को जानना आवश्क है बाइबल का इतिहास मानवजादी के साथ परमेश्वर के वहवार को प्रदर्शित करता है जब तक हम उसकी गहराई में ना जाए हम नहीं जान पाएंगे कि परमेश्वर हमसे क्या चाहता है या आपसे क्या चाहता है बाइबल का हितिहास उन लोगों के लिए नहीं है जिनके बारे में वह लिखा गया है या बाइबल में लिखी गई है बलकिन हमारे लिए है कि परमेश्वर को जाने और उसके सिधानतों को जाने तथा उसके अनुरूप वहवार करें परमेश्वर हमें आशीज देने के लिए ततपर है दोस्तों और परमेश्वर चाहता है कि आपको आशीज दे लेकिन वह हमारे जीवन को देखना चाहता है कि हम उसे कैसे समझते हैं और जानते हैं सत्यवचन कारिकरम हमें आईना दिखाने के लिए है कि हम परमेश्वर की नजरों में कैसे दिखते हैं यदि हमें सुधार किया वशकता है तो हमें पहल करना होगा आज ही पहल करना होगा आज हम शामवल की दूसरी पुस्तक का अंतिम अध्यन करने जा रहे हैं दाउद अब भी गलती करता है लेकिन फिर भी वह परमेश्वर के पास आता है आईए हम जाने कि कैसे हम भी उसके पास निरंतर आ सकते हैं चलिए अपने अध्यन में आगे बढ़ें मित्रो आज हम दूसरा शामवल की पुस्तक का अंतिम भाग देखेंगे हम देखेंगे दाउद के शूरवीर यहां दाउद के शूरवीरों की नामावली है आईए हम पढ़ते हैं दूसरा शामवल की पुस्तक 23 अध्याय उसके 8 पद यहां पर इस प्रकास से लिखा हुआ है दाउद के शूरवीरों के नाम ये हैं अर्थात तहक मोनी ये शिविर शिवेत जो सरदारों में मुख्य था वह इसनी अदेनी भी कहलाता था जिसने एक ही समय में 800 पूरश मार डाले मित्रों आपको इसमरन होगा कि ये वे योधा हैं जो दाउद के पास उस समय आये थे जब वह शावल से दूर निर्वासन में था उसे शावल तीतर की नाई खोज रहा था और वह गुफाओं में छीपा हुआ था उस समय शावल के सताय हुए ये निराश जन दाउद के पास आये थे दाउद के पास वे भी आये थे जो रिन गरस्त थे करवाहट से भरे थे और असंतुष्ट जन थे इसी प्रकार मनश्य मसी के पास आते हैं वे हताश मनश्य होते हैं अनेकों के पत्रों को पढ़ कर ऐसा पता चलता है कि अनेक युवा विद्रोही एवं निराशा से घिरे हुए थे वे मुझे पत्र लिख कर प्रभु के साथ अपने अनुभव्यक्त करते हैं वे पाप के रिन से दबे हुए मसी के पास आते हैं मसी ने उसके रिन छमा कर दिये क्या आप जीवन जी रहे हैं? आप उचित जीवन निर्वा कर रहे हैं? तो मेरे विचार में मेरे पास आपके लिए संदेश नहीं है परन्तु यदि आप आत्मा की गहराई में असंतुष्ठ हैं और उद्धार पाना चाहते हैं परमिशक की संगती चाहते हैं तो मसी के पास आ जाएं वह आपके जीवन में संतोष प्रदान करेगा मित्रोदावत के पास आने वाले ये लोग अनेक प्रकार से असाधारन मनुश्य थे उन्होंने अनेक असाध्य काम किये आईए हम उनमें से कुछ को देखें हम पढ़ेंगे दूसरा शामवेल 23 सध्याय उसके 11 और 12 पद में लिखा है उसके बाद आगे नामक एक पहड़ी का पुत्र शम्मा था पलिष्टियों ने इकठे होकर एक अस्थान में दल बांधा जहां मसूर का एक खेत था और लोग उनके डर के मारे भागे तब उसने खेत के मध्य में खड़े होकर उसे बचाया और पलिष्टियों को मार लिया और यहवा ने बड़ी विजय दिलाई दाल का एक खेत बचाना कोई महत्पुन बात प्रतित नहीं होती है परन्तु इस्राइलियों को भोजन की आवशक्ता थी पलिष्टियों का यह अभ्यास था कि इस्राइल में फसल तयार होने तक प्रतिक्षा करे तब आकर उसे लूट ले इस वर्ष भी सदा की तरह हुए आये और उनके भहे से सब इस्राइली भाग गये परन्तु शम्मा खड़ा रहा उसने अपनी तलवार निकाली और फसल की रक्षा की पलिष्टियों के पूरे दल के विरुद मात्र एक पुरुष और परमिश्र ने बड़ी विजय दिलाई दूसरा शम्मेल 23 अध्याय उसके 13 से 15 पद में लिखा हुआ है फिर 300 मुख्य सरदारों में से 3 जन कटनी के दिनों में दाउद के पास अधुलाम नामक गुफा में आये और पलिष्टियों का दल रपायम नामक तराई में च्छावने डाले हुए था उस समय दाउद गढ़ में था और उस समय पलिष्टियों की चवकी बैतलेहम में थी तब दाउद ने बड़ी अभिलाशा के साथ कहा कौन मुझे बैतलेहम के फाटक के पास के कुए का पानी पिलाएगा ध्यान दिजे दाउद का लालन पालन बैतलेहम में हुआ था उसने वहां के जीवन दायक जल के बारे में सोचा मैं दाउद की इस्थिती को समझ सकता हूँ मेरे घर में भी एक कुँआ था कुछ समय पूर्व मैं वहां गया और मैं उस कुए का पानी पीने के लिए रुख ही नहीं पा रहा था मैंने वह पानी निकाल कर पिया मेरे जी में जी आ गया मैं वही पानी पी कर बड़ा हुआ था अब दाउद भी उसी पानी की लालसा कर रहा था बैतलेहम के कुए के पानी की उसने पानी लानी की आ गया तो किसी को नहीं दी थी परंतो उसके शूरवीरों में से तीन ने पलिष्टियों की चाउनी में घुस कर दाउत के लिए पानी लिया इस प्रकार वे शूरवीर कहलाए मैं मतिर चिसू समाचार 28 अध्याय उसके 19 और 20 पद में व्यक्त परमेशन की आग्या के बारे में सोचता हूँ प्रित्वी की चोर तक मेरी गवाही दो तब मैं पूरु समय के उन मनुश्यों के बारे में सोचता हूँ जिन्होंने बैरी की सीमा में घुस कर उन लोगों को सू समाचार सुनाया जिन्हें सू समाचार की आवशकता थी प्रतेग प्रचारकों के बारे में सोचिए एक के बारे में नहीं परन्तु प्रेरित पॉलुस और मार्ठिन लूथर जैसे प्रचारकों के बारे में भी सोचिए उनके अनुज प्रचारकों के बड़े दल के बारे में सोचिए जो परमेश्वर के वचन के प्रसारण के आरमिक चरण से ही बैरी की सिमाव को पार कर रहे हैं ये लोग दाउद की संतान प्रवईशो मसी के शूरवीर हैं दूसरा शामवेल 23 अध्या उसके 20-22 पद में लिखा हुआ है फिर यहयादा का पुत्र बनाया था जो कवसेलवासी एक बड़ा काम करने वाले वीर का पुत्र था उसने सिह सरी के दो मुआबियों को मार डाला बर्ब गिरने के समय उसने एक गड़े में उतर के एक सिह को मार डाला फिर उसने एक रूपवान मिस्री पूरुष को मार डाला मिस्री तो हाथ में भाला लिये हुए था परंतु बनाया एक लाठी ही लिये हुए उसके पास गया और मिस्री के हाथ से भाला छीन कर उसी के भाले से उसे घात किया ऐसे ऐसे काम करके यहोयादा का पुत्र बनाया उन तीनों वीरों में नामी हो गया मित्रो मुझे यह बड़ा अच्छा लगा इस पूर्ष ने शेर मार दिया या आसान काम नहीं है इसने शेर को बर्फ में मारा था मैं कुछ ऐसे लोगों को जानता हूँ जो वर्षा के बाद भूमी पर थोड़ा सा भी पानी हो तो आराधना में नहीं आते हैं ऐसे लोग बनाया की संगती में नहीं बैठ सकते वह तो बर्फ गिरने के समय भी बाहर था वह एक महान व्यक्ति था आए हम आगे पढ़ें दूसरा शामुएल 23 अध्या उसके 49 पद लिखा है और हित्ती उर्या था सब मिलकर 37 थे हित्ती उर्या भी दावद का एक शूरवीर था इसी को दावद ने युद में आगे भिजवा कर मरवा दिया था यह दावद के लिए कलंग का दाग था मित्रो यहां पर अध्याय तेश समाप्त होता है और अब हम अपने अध्यान को अध्याय 24 से जारी रखेंगे इसमें हम देखेंगे जनगरना के लिए दावद को दंड दावद ने एक और पाप किया उसने जन्गर्ना करवाई अब तक तो दावद को मनिश्यों की अपेक्षा परमेश्टर पर भरोसा रखना चाहिए था इस बार परमेश्टर ने दावद को ही उसका दंड चुनने दिया दावद अपने आपको परमेश्टर की दया के आसरे छोड़ देता है परमेश्टर महमारी भेशता है दाउद अरोना का खलिहान खरित कर परमेश्टर की वेदी बनवाता है उसे निर्मोल लेने के लिए दाउद ने इनकार किया इससे उसकी इश्वर भक्ती और समर्पन प्रगट होता है यही वह स्थान हुआ जहां सुलेमान ने मंदिर बनवाया था आज वहाँ मस्जित अवल बना हुआ है परन्तु भावी मंदिर वहाँ फिर से बनेगा आए देखे जनगरना अनेक विचारक इसे पाप नहीं कहते हैं परन्तु मैं इसे दावत का पाप कहता हूँ परमेश्वर की द्रिष्टी में दावत द्वारा की गई जनगरना उसके अन्य पापों के तुले ही बुरी थी विवस्था के एक नियम का उलंगन संपुन विवस्था का उलंगन है इसके इस काम का अर्थ था परमेश्वर में भरोसा ना रखना आएए पढ़ें दूसरा शामुल 24 अध्या उसके एक और दो पद में लिखा है यहवा का कोप इसराईलियों पर फिर भड़का और उसने दावत को उनकी हानी के लिए यह कह कर उभारा इसराईल और यहुदा की गिंती ले इसलिए राजा ने युवाप से नापती से जो उसके पास था कहा तु दान से बिरशेबात तक रहने वाले सब इसराईली गोत्रों में इधर उधर घूम और तुम लोग प्रजा की गिंती लो ताकि मैं जान लो कि प्रजा की कितनी गिंती है मित्रो आरंभ में परमिर्षर ने दावत से जन्गरना करवाई थी प्रन्तु उसमें परमिर्षर का उद्देश था कि दावत को प्रसाहित करे और उसे बल प्रदान करे परमेश्वर उसे धानस बन्धाना चाहता था कि उसके साथ बहुत बड़ी संख्या में लोग हैं मेरे मित्रों विश्वास का अर्थ यह नहीं कि अंधकार में छलांग लगा दें यह जुआ नहीं है और नहीं अनुमान है विश्वास एक निश्चिद बात है परमेश्वर आप से कभी नहीं कहता कि किसी ऐसी बात पर विश्वास करें जो सच नहीं है विश्वास चटान पर वरन एक निश्चित निव पर आधारित होता है प्रवईश्व मस्य वह निव है अता विश्वास खाली अस्थानवे चलांग लगाना नहीं है तथा पि मेरे मित्रो जीवन में एक समय ऐसा आता है जब आपको विश्वास का जीवन जीना होता है और विश्वास से ही कुछ करना होता है और यह समझना होता है कि आप अपने प्रयास से या मात्रा में अधिकता के आधार पर जीवन निर्वाह नहीं कर सकते दुर्भाग्य से आज कलिस्या ने परमेश्चर पर भरोसा करना नहीं सीखा है इसका परिणाम यह है कि कलिस्याई सभा में आत्मेक विजेयों का उलेख कभी नहीं किया जाता है मोख्य विशे होते हैं हमारे पास कितना पैसा है हमने कितने बप्तिस में किये हैं हमने कितने नए सदस्य बनाए है यदि ये आकड़े प्राभावी हैं तो हम सोचते हैं कि यह एक महान आत्मिक विजय है सच तो यह है मेरे मित्रों कि यह कलिश्या की सबसे बुरी बात है हम देखते हैं दाउद जनगर्ना करके पाप करता है क्यों अब वह एक वृद राजा है और भली भाती जानता है कि परमेश्र ने उसके लिए एक निव तयार की है वह यह भी जानता है कि वह शत्रों पर जै पास सकता है उसे जनगर्ना की आवशकता ही नहीं है मैं कभी-कभी सोचता हूँ कि आज की कलिश्या का स्राब वह व्यक्ती है जो सदेव हिसाब लगाता रहता है और लिखता रहता है परन्तु उस आत्विक विजय के बारे में कुछ नहीं जानता जिसका होना आती आवश्यक है दाउद यहां ऐसा ही कर रहा है हम दूसरा शामवेल चोबिस अध्याय उसके दस से तेरा पद में आगे पढ़ते हैं लिखा है प्रजा की गड़ना करने के बाद दाउद का मन व्याकुल हुआ अता दाउद ने यहवा से कहा यह काम जो मैंने किया वह महापाप है तो अब हे यहवा अपने दास का अधर्म दूर कर क्योंकि मुझ से बड़ी मुर्खता हुई है सबेरे जब दाउद उढ़ा तब यहवा का यहवचन गाद नामक नवी के पास जो दाउद का दर्शी था पहुँचा जाकर दाउद से कह यहवा यह कहता है कि मैं तुझ को तीन विफत्यां दिखाता हूँ उन में से एक को चुन ले कि मैं उसे तुझ पर डालूँ अतर गाद ने दाउद के पास जाकर इसका समाचार दिया और उससे पुछा क्या तेरे देश में सात वर्ष का अकाल पड़े या तीन महने तक तेरे शत्रो तेरा पीछा करते रहे और तो उनसे भागता रहे या तेरे देश में तीन दिन तक मरी फैली रहे अब सोच विचार कर कि मैं अपने भेजने वाले को क्या उत्तर दू परमेशर ने दावद पर ही छोड़ दिया कि वह दंड चुने परमेशर को दिया गया दावद का उत्तर प्रशंसनिय है इससे प्रगट होता है कि वह एक ऐसा पुरुष है जो जानता है कि परमेशर पर भरोसा कैसे रखें मैं पहले भी कह चुका हूँ और फिर कहूंगा दाउद चूका यह सच है उसने पाप किया परन्तु चूकने वाले विश्वास के नीचे एक अच्युक विश्वास था जो कभी नहीं चूका मूलरुप से दाउद परमेशर में विश्वास करता था जैसा कि गाद को दिया गया उसका उत्तर प्रगट करता है आई हम पढ़ते हैं दूसरा शामवेल 24 अध्या उसके 14 पद यहाँ पर इस प्रकास लिखा हुआ है दाउद ने गाद से कहा मैं बड़े संकट में हूँ हम यहवा के हाथ में पढ़ें क्योंकि उसकी दया बड़ी है परन्तु मनिश्य के हाथ में मैं ना पढ़ूँगा परमेशर ने दाउद के सामने तीन दंड रखे कि उन में से एक चुने दाउद ने उन में से एक भी नहीं चुना उसने परमेशर से कहा कि वह मनिश्य के हाथ में पढ़ना नहीं चाहता यह एक बात है जो मैंने अपनी सेवा में सदेव परमेशर से प्रात्ना में कही है हे मेरे परमेशर मुझे ऐसी स्थिती में कभी नहीं आने देना जहां मैं मनिश्यों पर निर्भर करूँ सवभागय से आज मैं जब अपनी सेवा में पीछे मुड़ कर देखता हूँ तो पाता हूँ कि परमेश्वा ने मुझे कभी ऐसी स्थिती में नहीं रहने दिया जब मुझे किसी गी दया दिर्ष्टी पर निर्भर होना पड़े आज मुझे उन लोगों को सेवा में देखकर दुख होता है जो सेवा में बने रहने के लिए दूसरों की चापलूसी करते हैं परमेश्वा उन पर दया करे दाउद मनिश्यों के अधीन होना नहीं चाहता था वह परमेश्वार के हाथ में पढ़ना चाहता था क्योंकि वह परमेश्वार पर भरोसा रखना जानता था जी हां दाउद को ऐसा करते देख कैसी अच्छी अनुभूती होती है परमेश्वर ने इस्रायल पर महमारी डालने का निर्ने लिया दाउद जानता था कि परमेश्वर के हाथों में पढ़ना भला है आपको और मुझे ऐसी ही अनभूती होनी चाहिए जब परमेश्वर हमें दंड देता है मेरे मित्रों परमेश्वर जिससे प्रेम करता है उसे दंड भी देता है अपने अनभू से मैं आपको गवाही दे सकता हूँ कि उसके दंड देने में कोमलता है उसमें सुईधा है आशिशे हैं केवल वही आशु पोच सकता है वही मन के घाव भर सकता है डॉक्टर आपके दुरघटना के घाव सिल सकता है परन्तो मानसिक आघात से केवल प्रभुईश्व चंगा करके आपको आनदित कर सकता है आज हमें उसके कैसी गहन आवशकता है दाओद अरोणा का खलियान खरितता है अब हम इस पुस्तक के अंतिम भाग में आते हैं दाओद परमिर्श्व के लिए भवन बनाना चाहता है आईए पढ़ें दूसरा शामुल 24 अध्याय उसके 18 पद लिखा है उसी दिन गाद ने दाओद के पास आकर उससे कहा जाकर अरोणा यबूसी के खलियान में यहवा की एक वेदी बनवा मित्रो ध्यान रखें अरोणा इस्राइली नहीं यबूसी है दूसरा शामुल 24 अध्याय उसके 19 से 21 पद में लिखा है अतह दाओद यहवा की आग्या के अनुसार गाद का वह वचन मान कर वहां गया जब अरोणा ने दृष्टी कर दाओद को कर्मचारियों समेत अपनी ओर आते देखा तब अरोणा ने निकल कर भूमी पर मुह के बल गिर राजा को दंडवत की और अरोणा ने कहा मेरा प्रभू राजा अपने दास के पास क्यों पधा रहा है दाओद ने कहा तुझ से यह खलिहान मोल लेने आया हूँ कि यहवा की एक वेदी बनवाओं इसलिए कि यह महामारी प्रजापर से दूर की जाए अब देखिए दाओद खलिहान खरिदने का अपना परियोजन समझता है दूसरा शामुल 24 सद्या उसके 22 से 25 पद में लिखा है अरोणा ने दाओद से कहा मेरा प्रभू राजा जो कुछ उसे अच्छा लगे उससे लेकर चड़ाए देख होम बली के लिए तो बैल हैं और दाओने के हथियार और बैलों का सामान इंधन का काम देंगे यह सब अरोणा ने राजा को दे दिया फिर अरोणा ने राजा से कहा तेरा परमेशर यहवा तुझ से प्रसन हो राजा ने अरोणा से कहा ऐसा नहीं मैं ये वस्तवे तुझ से अवश्य दाम दे कर लूँगा मैं अपने परमेशर यहवा को सेंत मेत में होम बली नहीं चड़ाने का अतर दाओद ने खलिहान और बैलों को चांदी के पचास शेकेल में मोल लिया तब दाओद ने वहां यहवा की एक वेदी बनवा कर होम बली और मेल बली चड़ाए और यहवा ने देश के निमित विंती सुन ली तब वह महामारी इस्राइल पर से दूर हो गई मित्रो दाओद का यह काम मर्यादा पूर्ण था काश परमेशर के जन यह शिक्षा लें कुछ लोगों का मानना है कि परमेशर की सिवा में हमें पैसों की बात नहीं करनी चाहिए मैं मानता हूँ कि आज सिवा में पैसों पर अधिक बल दिया जाता है परन्तो दाओद ने जो किया उसे भी तो देखे अरावना दाओद की भूमे निर्मोल देना चाहता था परन्तो दाओद ने कहा मैं अपने परमेशर को सेंत मेत के बलिदान नहीं चढ़ाना चाहता मैं इन्हें दाम देका लूँगा परमेशर उन सेवकों पर दया करे जो मुफ्त में मजे लेना चाहते हैं मेरे मित्रों मुल ले दो, परमेशर आशिष देगा, सम्मानित करेगा, दाउद का यह काम दिल को खोजने वाला काम है, क्या हम परमेशर को ऐसी भेट चड़ाना चाहते हैं, जिसका हमारे लिए मोल नहीं, परमेशर हमें शमा करता है, काश हम वैसे ही दान करें जैसे दाउद ने दिया था, दाउद परमेशर के मन का मनशिथा, आज आप किस प्रकार परमेशर को दान देते हैं, और आपका जीवन किस प्रकार है, मित्रों यहाँ पर, आज हमारे अध्यन का समय समाप्त होता है, परमेशर के द्रिस्टी में पाप पाप है, चाहे वैक्ती ने कुछ भी किया, यदि यह उसकी आज्याओं के विरुद्ध है, तो व्यवस्था हमें पापियों के रूप में दंडित करती है, इसलिए हम सभी को उसके पुत्र ईशू के माध्यम से परमेशर के अनुगर की अवशक्ता है, वह हमारे पापों का सच्चा प्रायस्चित है, मसी ईशू के बिना हम सभी पवित्र परमेशर के इस तर से कम है, हाला कि हमारे उद्धार करता के रूप में ईशू पर भरोसा करके हम पवित्र आत्मा की सामर्द के माध्यम से आज्याकारिता, विश्वास और प्रेन में जीने के लिए परिवर्तित हो सक करते हैं, जब हम विश्वास से जीते हैं, तो हम देखते हैं कि परमेशर ने सब कुछ समभाल लिया है, सरप्रथम हमें दूसरों के पापों के बारे में चिंता करने की अवशक्ता नहीं है, बलकिन इस बात पर ध्यान देना है कि अपने स्वेम के साथ हम कैसा वहवार करते हैं, या हमारे साथ कैसा वहवार किया जाए, जो कि हम भी पापी हैं, हमारे पापों का सामना करना हमें परमेशर के साथ घनिस्ट संबन में ले आता है, जिससे कई बार हम कतराते हैं, अपने पापों को हम सामने लाना नहीं चाहते हैं, और हमें परमेशर के वचन का पालन क करने की ये बात शक्ति देता है दाउद जंगरना करके पाप करता है लेकिन फिर वह अपने किये पर पशताप करता है शोकित होता है यही बात दाउद को भी सबसे अलग बनाती है आए हम उससे सीखें और परमेश्वर के साथ बने रहें प्रभु आपको आशीश दे आए हम स्वर्गे पिता हम धन्यवाद देते हैं कि आज आपने हमें इस बात से फिर से गद कराया कि हमें सिर्फ एक कारिक करना है बारां बार कि यदि हमने पाप किया है तो अपने पापों को मान कर शमा मांग कर आपकी और फिरना है प्रभु आपको धन्यवाद देते हैं कि आपने शामिल की दूसरी पुस्तक के अध्यान को पूरा करने में हमारी साहता किया दाउत के जीवन से अध्भुत चीजों को आग्याओं को विधियों को हमने सीखा अनुगर करें पिता कि ये विधिया ये घ्यान हमारे जीवन में बना रहे हम इसके दौरा से अपने जीवन को परिवार को कलीसिया को और अपने आने वाली पीड़ी को प्रभु आपकी आशीशों से भरने पाएं कि आज हम आपकी और मुड़ कर पापो की शमा प्राप्त करे क्योंकि प्रभू आप हमारे पापों को शमा करने के लिए इंतजार कर रहे हैं हमारे सारे दर्शकों के लिए धन्यवाद देते प्रभू जो नियमी तोर पर हमारे साथ सलगन होते हैं और इस अध्यन में शामिल होते हैं प्रभू आपने उन्हें आशिशित किया है, प्रभू आपने जो शिक्षा उन्हें दिया है, उसमें उन्हें बढ़ाएं, प्रभू मारी प्रार्थना है, कि आने वाले समय में जो अध्यन हम करते, उसमें भी प्रभू हमारे इन सारे लोगों को संबलित करें, और हमारे मांगते हुए इस बिन्ती को इश्यू के नाम से मांगते हैं। आमेन। अगले प्रसारण में एक नई पुस्तक के साथ हम आपके सर्मक फिर से हाजिर होंगे। तब तक इन अध्यनों को इस्मरन करें। और परमेश्वर की आशीश में बने रहें। प्रभू आपको आशीश दे। नमस्कार। झाले प्रत्प लिए खने आपको 5th छू को इस्मर से फिर से हाज़ ग। झाल झाल